बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़रमीना और आज आपके लिए लेकर आई हूँ Chicken Steam Roast की रेसिपी। डेढ़ किलो के करीब पूरा चिकन है ये और इसके ऊपर लगाएंगे ज़रदा रंग। एक चम्मच ज़रदे का रंग पानी में मिक्स करके चिकन भी अच्छे से लगा लेंगे। इससे चिकन का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तमाम चिकन पर अच्छे से कलर लगा लेंगे। अब हम Chicken Steam Roast का मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें ऐड करेंगे एक कप दही और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक खाने का चम्मच ऐड करेंगे चाट मसाला, एक खाने का चम्मच ऐड करेंगे देगी लाल मिर्च, एक खाने का चम्मच ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर, एक खाने का चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी खाने की चमची धनिया पाउडर और आधी खाने की चमची हल्दी और एक खाने का चम्मच नमक। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक खाने का चम्मच सिरका। अब इन तमाम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें हमारे Steam Roast का अच्छा सा मसाला तैयार हो गया। बहुत ही मुख्तसर से मसालों से बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर बन जाता है। और अब जो मसाला हमने तैयार किया वो चिकन पर लगाएंगे। ये देखिए हमने बिल्कुल अच्छे से मसाला लगाना है चिकन में। और इसके आप कट्स देखें कितने डीप लगे हुए हैं। ऐसे ही कट आपने लगाने हैं ताकि मसाला इसके अंदर तक जाए। और ये देखें उंगलियों की मदद से अंदर तक हम इसके कट्स के अंदर मसाला लगाएंगे ताकि फ्लेवर चिकन का बहुत ही अच्छा आएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आपको मज़ीद मज़ेदार और आसान सी रेसिपीज़ मिल सकें। और देखें हमने अब दोनों तरफ इसको अच्छे से मसाला लगा देना है। चिकन को हमने बिल्कुल अच्छे से मसाला लगा दिया और अब हम इसकी दोनों लेग्स धागे से बांध देंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से। और एक घेरा लगा देंगे, पक्की सी करके घेरा लगाएंगे। और अब हम इसे मैरिनेट करके चार घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और चार घंटे के बाद हम इसे स्टीम करना शुरू करेंगे। अब बड़े साइज़ का पतीला लेंगे, इसमें ऐड किया मैंने चार चम्मच ऑयल के चिकन रखेंगे इसमें और जो मसाला बचा वो भी ऐड कर देंगे। और अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए एक साइड में और पंद्रह मिनट दूसरी साइड पर स्टीम कर लेंगे। पंद्रह मिनट के लिए हम इसे एक साइड पर स्टीम कर लेंगे लो फ्लेम पर। ये देखिए एक साइड इसकी हो चुकी है अच्छे से। अब हम इसकी साइड पलट लेंगे। और ये देखिए चिकन ने काफ़ी पानी छोड़ा है, इसलिए हम इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। और हमने साइड इसकी पलट ली है और अब हम इसे कवर करके, ये देखिए चिकन भी गला है अच्छे से।
और अब हम इसे कवर करके दूसरी साइड भी पंद्रह मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं चिकन को। ये देखिए, दूसरी साइड भी अच्छे से हमारी पक चुकी है और चिकन भी अच्छे से गल चुका है। और अब हम मीडियम फ्लेम पर जो पानी है इसमें वो ड्राई कर लेंगे, थोड़ा सा चिकन की भुनाई कर लेंगे ताकि मसाला इसमें और अच्छे से रच बस जाए। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। देखिए Chicken Steam Roast हमारा बिल्कुल तैयार है। लेमन के साथ इसे सर्व करेंगे। देखिए कितने आसान तरीके के साथ हमने ये मज़ेदार सा Chicken Steam Roast तैयार कर लिया है। कितना प्यारा ज़बरदस्त। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।